तो आप सबको जोहार। और यहाँ पर एक बहुत तगड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है, वो ये है कि झारखंड में अपनी पेंटिंग से स्कूली बच्चे कर सकेंगे कमाई, ट्रेनिंग भी देगी यहाँ पर सरकार। तो कैसे ट्रेनिंग देगी सरकार और क्या क्या यहाँ पर फायदे मिलेंगे, चलिए उसको मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो बोला जा रहा है कि झारखंड में स्कूली बच्चे अब अपनी कमाई जो है वो कला के जरिए भी कर सकेंगे। सरकारी और निजी स्कूलों के छात्र छात्राओं की पेंटिंग और अन्य कलाकृतियों को अब उचित मंच पर यहाँ पर प्रदर्शन किया जाएगा, यानी कि गैलरी वगैरह इस तरीके का कुछ यहाँ पर बंदोबस्त किया जाएगा ताकि वहाँ पर एग्जीबिशन वगैरह किया जा सके और यहाँ पर पेंटिंग्स वगैरह को बेचा जा सके। तो बोला जा रहा है कि हुनरमंद छात्र छात्राओं की बनाई पेंटिंग और अन्य कलाकृतियों की प्रदर्शनी के साथ साथ इनकी बिक्री भी की जाएगी और बिक्री से मिले पैसे छात्र छात्राओं के यहाँ पर बैंक खाते में जमा कर दिए जाएंगे, जो कि देखा जाए तो काफी अच्छा आइडिया सुनने में लग रहा है। और स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से इस तरीके का प्रयास किया जा रहा है और उम्मीद करते हैं कि यह काफी ज्यादा कारगर भी साबित हो। आगे बोला जा रहा है कि यह है विभाग की योजना। विद्यालयों की ओर से यहाँ पर छात्र छात्राओं को पेंटिंग और अन्य कलाकृतियां बनाने का प्रशिक्षण दिया जाता रहा है और विभाग की यहाँ पर योजना है कि इन कलाकृतियों को यहाँ पर उचित मंच उपलब्ध कराया जाए। उत्कृष्ट कलाकारों को यहाँ पर कला के क्षेत्र में रोजगार प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहित एवं एवं मार्गदर्शित भी किया जा सके। इस संबंध में तीन से चार नवंबर को रांची के आंड्रे हाउस में राज्य के सरकारी एवं निजी विद्यालयों के यहाँ पर छात्र छात्राओं की उत्कृष्ट कलाकृतियों के यहाँ पर प्रदर्शनी लगाई जाएगी। कलाकृतियों को देखने एवं खरीदने की भी सुविधा दी जाएगी। जिलों के शिक्षकों से इस संबंध में विशेष सुझाव भी मांगे गए हैं। अक्टूबर तक स्कूलों में लगेगी प्रदर्शनी। बोला जा रहा है कि सरकारी और निजी स्कूलों, कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय, झारखंड आवासीय बालिका विद्यालय के यहाँ पर छात्र छात्राओं द्वारा बनाई गई उत्कृष्ट पेंटिंग एवं अन्य कलाकृतियों का चयन कर पहले स्कूल स्तर पर प्रदर्शनी की जाएगी और कलाकृति का मूल्यांकन भी निर्धारण किया जाएगा। संबंधित स्कूलों में यहाँ पर अक्टूबर तक प्रदर्शनी के लिए कुछ विशेष चित्र या कलाकृतियां लगाई जाएंगी। कलाकृतियों में बाल कलाकार का नाम, कक्षा एवं विद्यालय का नाम होगा। प्रत्येक जिले से यहाँ पर पाँच से दस उत्कृष्ट कलाकृतियों का यहाँ पर चयन किया जाएगा और उन्हें यहाँ पर प्रदर्शनी के लिए रांची भेजा जाएगा। जो कि देखा जाए तो अच्छी न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आ रही है स्टूडेंट्स के लिए कि अब वो पेंटिंग बनाकर, यानी कि जो उनकी हॉबी है उसको वो लोग काफ़ी अच्छे से इम्प्रोवाइज करके इससे पैसा भी कमा सकते हैं और यहाँ पर खुद जो शिक्षा विभाग है या फिर जो स्कूल है वो उनकी मदद करेगा। तो इससे ज़्यादा और कमाल की बात क्या हो सकती है, मतलब सोने पे सुहाग वाली बात हो गई है यहाँ पे। जोहार।